आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे, इनका नाम है भूपेंद्रभाई पटेल और वर्तमान में ये गुजरात के Chief_Minister यानी कि मुख्यमंत्री हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखने वाले हैं। कुछ और पिक्चर हैं, ये भी देख लीजिए। ये आप देखिए इनका परिवार है और इनका संबंध गुजरात से है। कहाँ से? गुजरात से। तो चलिए एक बार गुजरात को देख लेते हैं। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये गुजरात राज्य है, इसकी राजधानी गांधीनगर है और इसे 1 मई 1960 में राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा पाकिस्तान से लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र से लगती है। विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल अगर आप लोग देखें तो एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है। भूपेंद्रभाई पटेल, इनका पूरा नाम क्या है? रजनीकांत पटेल। क्या? भूपेंद्र भाई रजनीकांत पटेल इनका पूरा नाम है। इनका जन्म 15 जुलाई 1962 में भारत के गुजरात राज्य के अहमदाबाद शहर के सिलाज एरिया में हुआ था। अगर हम लोग इनकी पत्नी का नाम बात करें तो हेतल पटेल इनकी पत्नी का नाम है। क्या? हेतल पटेल इनकी पत्नी का नाम है। इनके भाई का नाम केतन पटेल है और इनके बेटे का नाम अनुज पटेल है और भूपेंद्र पटेल की बहू का नाम देवांशी पटेल है। अगर आप भूपेंद्रभाई पटेल की शिक्षा की बात करें तो भूपेंद्रभाई पटेल ने सिविल इंजीनियरिंग में से डिप्लोमा की पढ़ाई की हुई है और इन्होंने डिप्लोमा की पढ़ाई पॉलिटेक्निक अहमदाबाद से पूरी की है। अगर हम लोग इनके राजनीतिक कैरियर की बात करें, राजनीतिक सफर देखें तो आप देखें कि भूपेंद्रभाई पटेल 1995 से 1996 तक मेमनगर नगर पालिका के अस्थायी सदस्य रहे हैं और इसके बाद सन 1999 से सन 2000 तक मेमनगर नगर पालिका के प्रेसिडेंट के पद पर भी रहे हैं। फिर आप देखिए इन सभी कार्यों के बाद भूपेंद्रभाई पटेल ने 2008 से लेकर 2010 तक school board of Ahmedabad municipal corporation के वाइस चेयरमैन के पद पर नियुक्त किए गए। इन्होंने अपने पद पर नियुक्ति के बाद अपने काम को बाखूबी निभाया। फिर आप देखेंगे इन सभी के बाद लगभग साल 2010 से लेकर 2015 तक भूपेंद्र पटेल के द्वारा थलतेज वार्ड के प्रमुख काउंसलर के पद को भी सुशोभित किया है और भूपेंद्रभाई पटेल ने इस पद पर रहकर अपना विशेष योगदान भी दिया है और थलतेज वार्ड के सभी सदस्यों को पूरी तरह से इन्होंने अनुशासन युक्त किया है। फिर इसके बाद आप देखिए कि सन 2015 से लेकर 2017 तक अहमदाबाद अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के प्रमुख पद अर्थात चेयरमैन के पद पर रहे। इतना ही नहीं, इन्होंने एएमसी चेयरमैन के पद को भी सुशोभित किया है। इनके द्वारा संभाले गए सभी पदों में एक बात कॉमन रही है कि इन्होंने अपने सभी जिम्मेदारियों को बड़ी ईमानदारी और लगन से मेहनत से निभाया।
और आप देखिए इसके बाद 2017 में इनके द्वारा घाट लोदिया विधानसभा का एक चुनाव लड़ा। देखिए विधायकी का अगर आपको चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। और विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आप लोग वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे। ये चुनाव कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। तो घाटलोदिया विधानसभा से लड़े गए इस चुनाव में भूपेंद्र पटेल ने महारत हासिल की और इसके बाद वह गुजरात की लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रमुख मेंबर बन गए। 2017 में हुए इस चुनाव में भूपेंद्र पटेल ने कांग्रेस के शशिकांत पटेल को लगभग 1,17,000 से भी अधिक वोटों से मात दी थी, यानी कि हराया था। फिर आप देखिए 11 सितंबर 2021 को विजय रूपानी ने गुजरात के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था और केंद्रीय पर्यवेक्षक नरेंद्र सिंह तोमर और प्रहलाद जोशी की अध्यक्षता में गांधीनगर में पार्टी विधानसभा की बैठक में 15 सितंबर 2021 को पटेल को सर्वसम्मति से भाजपा विधानसभा के नेता और गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया था। फिर आप देखते हैं कि इलेक्शन 2022 के होते हैं गुजरात में और भूपेंद्र पटेल ने एक लाख बानवे हजार रिकॉर्ड अंतर जीत दर्ज की थी 2022 के विधानसभा चुनाव में। और फिर से आप देखते हैं कि इन्हें 12 दिसंबर 2022 को उन्हें फिर से प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया गया था गुजरात का। ठीक है, तो ये शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं, एक कहानी है गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल की। आगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। उसके लिए आप लोग खबरों से जुड़ा रहा करिएगा, न्यूज़पेपर देखते रहा करिएगा। आपके पास स्मार्टफोन है, डिजिटल इंडिया की बात होती है तो उससे भी आप लोग जुड़े रहते हैं, तो मुझे लगता है कि जानते रहते हैं। ठीक है, ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, इसमें हम लोग हर राज्य के मुख्यमंत्री के बारे में एक एक करके बात कर लेंगे।